वेल्कम बैग टू जागो लहूर जनाब मैंसे मैंने शो के आगास पे आपको बताया था कि आज वॉल्ल कंजीमर डे मनाया जा रहा है यानि सारफीन के हकूग का आलमी देन। और सवाले से आज हम डीटेल डिसकाशन करेंगे हमें जोइन किया है मोहमद एहमद ने जो के सीनर वाइस प्रेजिडेंट है कंजीमर सॉलिडारिटी सिस्टम के और इसके साथ साथ हमारे से मौजूद होंगी बैरेस्टर अब बीन कोरेशी दोनों को वल्कुम करेंगे थाइं करना और हमें बुलाना यह बहुत अच्छी बात है थेंक्यू वेरी मुच पर दैट एक्चुली नाइटीन सिक्स्टी में स्टार्ट हुआ था पूरी दुनिया के अंदर आज साथ होना शुरू हुआ के कंजीमर के हवाले से बात होनी चाहिए लोगों को पता चले कंजीमर की क्या प्रॉब्लम्स चल रही है तो यह दस मुलकों ने मिलके पहले इसको शुरू किया पहली कॉंफरेंस तब से शुरू होते होते यह जो है वह नाइटीन एटी थ्री में इसको बाकाइदा तोर पे यू एनों ने अपने साथ एक्सेप्ट करना शुरू किया और उस वक कंट्री एक इंटरनेशनल कंसुमार और म्रॉैशेशचन इसको देख रही है और उसमें मोर देन 100 कंट्री थैं और मोर देन 200 तो हैं तो हैं मैंबर से इस तरह होते हैं कि हर मुक यए एक चीज बहुत इंपॉर्टन है कि वो हर साल आपक देते हैं जिसके ओपर पूरे साल में जो है वो डिबेट होती है बात होती है और अवेरनेस होती है और एंड के ओपर फिर उसकी डिपोर्ट बनाई जाती है तमाम मुख्तलिफ औरनेजेशन दुसको इकठा करके फिर एक स के ओपर पिछे तीन चार साल मुसल्सल इंटरनेशनल ओर्गनिजेशन काम कर रही है और इस अबाउट दिजिटल देंग्स हमारे एड़ के जितनी जो डिजिटल चीजे है उसके ओपर वरकिंग हो रही है और इस साल जो हमारा टॉपिक है स्पैसिविकली वो है स्मार्ट प या आजकल नए हेल्थ के मुताबिक जो हमारे जैसे अपने मुबाइल फून्स में देखा हो कि उसके अंदर आपको स्टेप्स बता रहे होते हैं पुरी दुनिया में इस चीज़ की बहुत ज्यादा इस वकत मांग पढ़ रही है कि वो लोग अपने हेल्थ को उस स्मार्ट के साथ लिंक करें ताकि आपके डॉक्टर्स या आपके मुताबिक जो हैं वो रही से रिपोर्ट्स तियार करें तो इस इन चीज़ों को सामने रखते हुए यह ज़रूरी था कि इस को उसके साथ में जो से कंसर्न्स हैं उसको भी डिसक्स किया जाए यह चीज बन तो गई लेकिन उसे कंजूमर को क्या बेडियर ज़रे और उसके प्रॉब्लम्स क्या उस पूरे साल हम ने उसके आपर बात कर वाट करते हैं पाकिस्तान में कैपना काम हो रहा है कंजूमर कोट्स का कौंचप्तों मौजूद है कितना वाकिंग में हैं पहले थोड़से मैं यह कहाँ करने में आए और 1990 से हम लोगों ने इसको अक्नॉलज करना शुरू कर दिया था कि देर इस थिंग विच इस कॉल कंजूमर प्रोटेक्शन राइट और 90 स में चला एक चीज़ जरूर है बहुत टाइम लगा 90 स में चला पहले यह सांबाद फिर खैबर पक्तून फिर बलोच इस्ता फिर बंजाब में और अभी तक यह संध में इंप्लिमेंट नहीं हुआ आज आज तक आज अगर किसी कंजूमर को कोई प्रॉब्लम में वह फिलहाल के लिए कहीं कोट में जाकर रिलीफ नहीं नहीं सकत के एक तो लोगों को पता नहीं है के कंजूमर राइट्स किया है और दूसरा यह के अगर उनको पता भी चल जाता है हमारी तरफ से बाई हमारी अमीन जो लीगल आसपेक्ट है और जो गावर्मेंट वगारा जो है उन्होंने कुछ ऐसा चिसकी इंप्लिमेंटेशन इस सेंस नहीं के कोर्ट्स हैं बहुत कम है आप पंजाब में देखें पंजाब की जो population 50 and more percent of the population of Pakistan is in Punjab में पंजाब में 36 districts है उस 36 districts में सिर्फ 17 के बास इस वकत एक एक consumer code तो और ऐ septu कि यहां अझू है शही एक जाहिए खाती एक इसना टीम करताई ética लोसाई को करना चाहिए है कि अबक दखेस्तरवाइब नगीन ुप देटाफ Specifically अगर एक सारफ है याम सारफ जिसमें से मुझे नहीं पता कि क्या राइट है तो अगर हमारी पब्लिक अवीनिस के लिए हम बात करें एक अब किस सिटुएशन में जाके वह कोट से राप्ता कर सकता है जो एक माहित कोट एक अगर जाना चाहता है तो किन वजुहाद या कोई किसी प्रॉब्लम जो आप हमारे सब्बह में बताया है अगर कोई वह इंसान जो चीज खरीद था यह बिन आपको नॉन लीगल लेमान तर्म में अगर मैं आपको समझाओ कि कोई भी चीज आपने कुछ खरीदी है चाहे वह एक कोई बिसकिट भी क्यू ना हो बेकरी से तो सम्बडी जिसने कंस्क्राक्शन करवाये यह उसने कोई सेमिंट मंग वाया रू चाहिक कोई साथ यहा ड़ी आपके कुछ लोगों के बड़े क्या करते हैं कुछ लोगी के छोटे होते हैं क्या आप उनको क्या और किती दफा हुए मेरे साथ एक परसनल नेवल पे भी पीपल हो और वाचिंग जो भी भी देख रहे हैं वो अगर सोचें कि मैंने उस चीज को खरीदा था और मैं घर आया यह घर आई हूं और वो चीज खराब निकलिए तो इस चीज का हमें यह हमारे पर रिस्पांसिबिलिटी है कि आप एक तो समझें कि कंज्यूमर राइट सापको बेसिक हर चीज जो आप खरीदते हैं वो चीजें जो आप सब लीज यह जो सब लीज पे लेते हैं उस पे भी जैसे के कोई गाड़ी खरीद लिये है उस गाड़ी यह मोटर बाइक्स कर दे हैं तो एक बात आपको वकील की जुरूरत नहीं है और दूसरी बात कोट्स वो दस तस वीज साल नहीं लगाते हैं अगर आपको प्रॉब्लम है इन फैक्ट आपको विदिन फ्यू मांस त्री मांस में आपको रिलीफ मिल जाता है बड़े बड़े जज्ज्मेंट्स आई है जहां पर इन लोगों को रिलीफ मिलिये मल्टिवनेशनल कंपनीज के अगेंश ठीक हो गया अम्रीन तो हमें बता रहेंगे लीगल एस्प्रेक्स अब आपके जानेब आएंगे बहुत अच्छी बात ही के लोगों को पता ही नहीं है कि उनके राइट्स क्या है लोगों को अ जाना और उसके बाद उसका किताबों में चले जाना और काफी तेर तक उनके अपर कोई अमल ना होना तो यह वही प्रॉबलम है जो हमें यहां पर भी फिसकना पड़ी है बहुत सारे हमारे राइट्स हैं और उससे पहले जिसको हम रिस्पॉंसिबिलिटी का नाम देते हैं फोर दे कस्टमर यह बहुत इंपॉर्टन है फोर दे कंज्यूमर अपनी इस रिस्पॉंसिबिलिटी को भूल जाते हैं कि उन्होंने अपना पार्ट क्या रोल करना जैसे एक्जांपल दी मैंने के हमें हर चीज के उपर जब खरीद रहे हैं तो हमें पता हो क्या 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 क कर सके तो रिस्पॉंसिबिलिटी जो है वो राइट से पहले का वर्ड है और उससे पहले जो तीसरा वर्ड जो पीछे बैठा हुआ है यह तो यह तीनों चीज़े जब इकटी होती हैं तो हम राइट के ओपर आवास लगाती हैं एंड देर इस नो डाउट के हम अभी बहु कंट्री हमसे बहुत आगे जा चुके में और हमें उसके उपर जाते हुए यह बहुत जरूरी देखना है कि हम कैसे उस लेवल तक पहुंचे और उसको यह देखे उसका एक ही हाल इस वकत मौझूद है वो जिस तरह इंक्लूटिंग अस जो हम कर रहे हैं एज एंजियो यह म लोगों को आइडिया हो असल नकल में क्या फरक है और अगर ऐसी प्रॉबलम अगर घर जा के मुझे फेस करना पढ़ लिए तो फिर मुझे केस फोर्म को कैसे जा के कॉंटेक्ट तो बाहर तो बहुत एक्जामपल्स है मैं उसमें लीगल में बहुत आइडिया होगा के पैसो वाली चीज़ को अगर एक्स्चेंज भी कराने जाते है रिटोनेबल की बाती डिफिर्ट एक्स्चेंज के लिए भी आपर कोई पॉलिसी नहीं है हम लोग इस पर फोकस नहीं करते हैं और देडिन नो आसको उनों मुझे वो मेडिसन चेंज कर के लिए दी दी तो इस आपको कॉस्यों मुझे आपको लगता है आपका जो आपका जो थोंपको काउंसल या करें उपको महाला होता है। और उनके बहाफ पे, जैसे एंगलेंड में ऐसे होता है कि they have these consumer के लिए छोटे gruops where in those little councils you on behalf of them, आपे case कर सकते हो या उनको highlight कर सकते हो and one more thing I want to add, कि जरूरी नहीं कि आप सिर्फ एक चीज़ खरीदेंगे तो फिर ही आपको राइट जो राइट बिलता है का अपको करने हिस्के अलावा अगर प्राइस देंसरे शुर्ट का भाल का खिता है और आपको करके हैं और आपको भी चीज को आपको पता है कि अनकी रहे है बाफ कि पनेखे और बात क्रोड प्राद में आपको जिस नहीं है तो भी आप कंप्लेंड कर सकते है तो दी, इसे वाइलेशन की है जरूरी निया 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 रची बट रॉट इक है और उसमें भी आपको जादा लोगों के लिए आप एक चीज उनके लिए हल कर दोगा यहाँ पाकिस्तान में बात करें तो इस लाौस के हवारे से हैं गोक जहां पर एक जाम. इसमें परे रहरे है कैसली है के आशाijkेज भी आधार diagram यहाँ अगाम एफ प्रेयर बॉट इस पर जाए जो पंजाब प्रिटेक्शन जो मेरे उस पर गराब जाएं तो आपको यह ली जो जज्जमेंट्स हैं वह वेरी इंट्रस्टिंग फ्रॉम संबडी जिसका चारजर 400 रुपे का था और वो घर गया है और उसको पता चला है उसका चारजर खराब है और उसको वापिस मिले आ सिर्फ आपकोराइंट कर सकते हैं कि वह आपके पैसे आपको मिल सकते हैं को आप को यह पि कह सकते हैं कि इसका डिफेक्ट शही करें आपको यह audio बहु अधने चीज़ दे और को ह även कि यहा प्रेल आपको अपनछां की चीज़ हैं काफी कैसें जों सक्टियान की चीज को एक प्रॉब्लम हुए एक इंकन्वेलियंस हुए है तो बड़ी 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 मुल्टिनाशनल PTCL के कमने आपके सोगास के ऐसे है यह कोरियर का एक काफी बड़ा केस था जहां पर शिप्मेंट आई शिप्मेंट जब आई तो वाइटनर के हवाले से भी कुछ हुआ थ एड्रेस नहीं लिखते थे उसके उपर बहुत बड़ी एक्जामपल केचप की है कि उसके अंदर वो प्रॉपर तरीकों से टमेटो होते नहीं थे और उसमें मुक्तलिफ किसम की पल्प यूज की जाती थी तो लोगों को इस तरीके के साथ राइट ओफ इंफोमेशन नहीं की शेंपू की और यह हमारी एंजियो से मुक्तलिफ यह कैसिस इसमें बहुत सारी शुरू के अंदर जाते रहे हैं उस बॉटल के ऊपर ऐसे था कि लोग उसको जब खोलते थे तो उससे कट लग सकता था तो उसमें डिबेटिक पेशन्ट थे उसको वो कट लग गया और उस की खुरुट्स हमारी बिल्कॉल डिसिशन्स कह रहे हैं जहां पे उनको मा Алक्मिल और इ ár, जितना मौका मिल रहे हैं जितने कि तदाद है करoter को अगर इन चाहिक तो मुष्किल से आपको लोगत अई नि Chest Falls मुट यू घंग स्रे priorities सारे लेकिन लोगों को आसान कर दिया, आप तमाम रूल्स ले सकते हैं, देख सकते हैं, कहां पर हम उसको करें, यही वह अवेरनेस का पॉइंट है, जब अगर कोड़ के ओपर लोड बढ़ेगा, तो वह कोड़ एक से दो और दो से 4 बनेगी, अगर वह मौझूद उनके अपर कैसी है कि यश्यक्ताथ करें उनको लोगं कानटेक्ट ही नहीं कर रहे तो उनको वह दो तीन को बनानाई का लोग फील नहीं कर पा रहे कि उसकी नीड इतनी है या नहीं है ये है दो जार साथ से आगर कोड्स पनिवी है 2007 दो एक ही कोड़ थैप आप उसके अन देल के आपको चीज बेच रहा है उसी के ही खिलाफ नहीं है प्रफ़ टाइम उनको भी रिलीफ मिल यह जरूरी नहीं है कि लोग यह समझें कि यह काम में उनके खिलाफ है तो इस चीज को बहुत बहुत अपन होना चाहिए दोनों तरफ से हमें बराबर रहना चाहिए कि सम्टाइम्स लोग अगर उसको और अबव जा के गलत को केसिस को भी पुट करेंगे तो उससे एतमाद जो है वो ट्रेडर का भी भड़ेगा कि हमें पता है कि कोर्स के अगर नदर चलेगे और मेरी चीज ठीक है तो मुझे प्रॉब्लम नहीं होईगी And I like to add further something के जो false or frivolous litigation होती है मुझे दुश्मन ही है उसके पास वो कोई manufacturer है चलो जी उसके खलाफ हुए हैं ऐसे केसे ऐसे cases में ये भी हुआ है कि जब ज़ज को पता चले है ज़ज has to be impartial सारी evidence हाईगी तो फिर वो decide करेगा तो ये नहीं है कि आप manufacturer ये producer को आप फोरन libel करते हैं काफी cases में ऐसा हुआ है कि उल्टा जिसने case दायर के consumer उसको भी fine पड़ा है for misusing the law and misusing the court जो consumer है से उसके लिए rights नहीं है जो manufacturer है उसके लिए उसके लिए है अचा cases report होते है पैल्टी क्या है और किस तरह से होता है इस पर भी बात करें कोई भी limit नहीं है आपको किस किसम का fine या किस किसम की compensation में सकते है साथी criminal में भी जा सकती है आपको imprisonment भी हो सकते है if it's very grave and if it's something जो बड़ा ही ज्यादा आपने damage किया किसे को इस पर कोई आपने कोई cap नी रखी हुई कि आपको किसम की relief मिलेगी क्योंके cases इस तरीके के आते है किस कुछ करोडों का किसी को damage होता है अब को I think recent case है उसको 400 रुपय का damage हो है so that is why courts को काफी leniency दी गई है और अगर आप satisfied नहीं है 30 days के अंदर उस judgment के यह कुछ चीजें that I like to say. जिस दिन आपको पता चलता है कि आपके पास कोई चीज faulty है उसके बाद आप जब यह दायर करते हैं पहले आपको legal notice देना बड़ा जरूरी है legal notice के बगार legal notice to the manufacturer जिस जहां से आपने चीज खरीदे अगर आप 15 दिन के बाद आप देखते हैं कि किसी का response नहीं आया कोई out of court settlement नहीं होई उसके बाद ही आप court जा सकते हैं court के पास आप नहीं जा सकते जिती देर तक आपने अपनी तोर पे यह step नहीं लिया यह सबसे पहली यह prerequisite requirement this is the requirement that is that is all that you need और एक और चीज में इसमें काऊंगी कि इसमें कोई court fees नहीं लगती इसमें कुछ भी नहीं है आप जाके एक simple बंदा एक application लिखे और जाके यह अदालत में file कर दे it is as good as hiring a lawyer और lawyer को fee देना आपको यह करने के जरूद नहीं और 30 days जिसे नापको decision आती है consumer court की decision उसके बाद आपके बास 30 days है अपील में जाने के लिए तो यह थोड़ा से थोड़ा से फ्रिकी भी है और लेकिन बहुत असानी भी है आपके इलावा कितनी आंजूस हैं जो इस पर working कर रही है कंजूमर के लॉस के हवाले से उनको वेर्निस देने के हवाले से अलमूस पंजाब में तीन से चार और और ओनिजिशन इसी ही प्रोग्राम को और इसी चीज़ को लेके चल रही है पाकिस्तान लेवल के ओपर भी कुछ काम कर रही है लेकिन नो डाउट कि इसकी ज्यादा व कोईनिस भड़ी है कि हमने किस तरीके किसाथ अपनी जो भी राइट्स उसके उपर बात करना एए रही हम इसको ना थोड़ा साहम अगर बिल्कुल ले मेंट लेकर को चाहिए तो हमने किन-किन चीजाय के ऊपर आसानी के साथ बात करना कि इसको अगर बात करें तो कुछ यह ऐसे major factors है जैसे आपको quality के उपर अगर कोई concern है कि आपने quality कोई commit की और मिला कुछ सेकेंड नबर पर quantity है कि quantity लोगों ने बताई कि इसके अंदर thousand की quantity है लेकिन जा के देखा तो 990 है उसके बाद आजाता है कि प्राइस कि क्या प्राइस हमें उसके मुताबिक मिल रही है जो इस वकत market के मुताबिक मुनासिब है उसके ओपर mention customer जो जो दुकानदार है या जो भी shopkeeper है क्या उसको mention कर रहा है price के ओपर and fourth one is availability कि उस चीज की सब लोगों को availability मिल रही हो यह चार पंच कुछ basic चीजें होते हैं जिसके ओपर किसी को भी अगर concern हो तो वो जा के उसके ओपर बात कर सकता है मुक्तलिफ NGOs इसी तरीके सार चल रही है कि इन awareness programs को basic level के उपर लेके चल हो रहा है इसी तरीके से मुक्तलि प्रोग्राम जो है वो इस दे के हवाले से एक दिन को इस दिन के awareness देने के हवाले से सारे मसाइल हो जाएंगे या एक दिन हम मनाएंगे seminar करेंगे walk करेंगे तो state level में भी तो कुछ होना चाहिए ना इस हवाले से बिलकुल ठीक है रहे है य इसको हम सोचते ही है कि यह तो पूरे साल में होने चाहिए 365 डेज होने चाहिए लेकिन उसकी जब तक आप एक वैल्यू उसको एक दिन में हाइलाइट नहीं करेंगे तो वो पूरे साल में उसका सरनी हो सकता आप जब तक एक specific day को सिरफ शो करने के लिए उसको करने के लिए उसके लिए तो एक दिन जो है वो मनासिब है कि उसी के मताबिक चाहिए अच्छा अबी में एक आखी सवाल आप से करना चाहूंगा इसके में मैंसेज दो कि आप से आप जो एविदेंस है उसका क्या क्राइटेरिया है कि अगर एप्लिकेशन के थू हो जाता है उसके लिए करने पड़ेगी कोट पे सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले चीज यह जरूरी है कि आपकर रसीट हो रसीट हो और मैंने कुछ चीज पर चेस किया है रसीट के बहुत और यहां कोई किसम की अग्रीमेंट अगर जैसे कि को एक मोटर साइकल का कैसा वो जो सब ली जो आप लेते हैं, lease पे लेते हैं, installments पे लेते हैं, कोई भी agreement हो वो होनी चाहिए और अगर कोई chemical है जिसे में कोई food का product है which is quality तो वो पर लाब्स में जाएगा वो टेस्ट होगा, तो इसमें science, health, हर चीज का रोल है, as far as evidence is concerned, even otherwise, so वो फिर डिपेंड करता है आपका product क्या है, उसको चेक होता है, एक छोटा सा मैसे जाज के topic के हवाले से आप हमारे देखने होगा है, जो पूरे साल का बात करते हैं, जो भी चीजे इंटरनेट पे हो, जिससे data आ रहा है या जा रहा है, उसको हम smart product में उसका नाम देते हैं, तो smart products के हवाले से गर देखा जाए, तो इस वकत mobile phone पिछले तीन सालों के अंदर पूरी दुनिया में double हो गया है, two billion से four billion पे चले गया है, और अगले 24 billion के करीब smart products दुनिया में मौझूद हैं, और ये हर बंदे के उपर इस वकत तीन की रेश्व और ये बहुत जल छे की हो जागी और उसमें पाकिस्तान चौथे नंबर पे आ रहा है, कि जितनी तेजी से तरक्की होगी, पाकिस्तान उसके अंदर फूर्थ नंबर पे तो हम प्रड़क्स के हावाले से समझना चाहिए, देखना चाहिए, कि हमें अवेलेबिलिटी है, हमें उसकी स्कूरिटी सबसे इंपॉर्टन है, कि उसके उपर प्राइविसी जो है क्या हम डाल रहे हैं उसको देख पा रहे हैं ये चार पांच इसके बेजर पॉइंट्स है और पॉइस इसके अंदर की जो हैं और प्राइव एक देख लेनिया, तांक यू वेरीम अम्रीन तांक यू वेरीम जापका भी थाहिए, भाष्ण कर्या ना वोल्त अंजीव में जीक के हवाले से आज हमने वेनिस देने की कोशिश की उमीद है, काफी हद तक दे पाया होंगे, पर ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजर होंगे, आप देखते रहें, जागल लहॉड